तो हेलो, एक बार फिर स्वागत है आपका unique IAS academy by Gulfam Ali Razi में। Current Affairs का सेशन है और current Affairs में मैं आपको बता दूँ कि मेरी जो भी क्लासेस हैं वो इस तरह से हैं कि आने वाले छः महीने तक जो भी आपके एग्ज़ाम हैं वो क्लास उसमें काम आएगी। आप आज की डेट देख लीजिए अपलोडिंग की, तो आने वाले छः महीने तक जितने भी एग्ज़ाम होंगे उसमें सभी में ये current Affairs आपके काम आएगी, ठीक है। तो अब चाहे आप यूपीएससी का कोई एग्ज़ाम दें, चाहे वो IAS का एग्ज़ाम हो, IAS का एग्ज़ाम हो, या स्टेट PCS का एग्ज़ाम दें, कोई भी वनडे एग्ज़ाम दें, ये सभी के लिए यूज़फुल है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना समय गंवाए। आपको पता है कि लास्ट ईयर अक्टूबर नवंबर में हमारे यहाँ आईसीसी क्रिकेट का वर्ल्ड कप हुआ। उस वर्ल्ड कप में कितनी टीमें खेली, क्या खेली, किसने जीता, उसमें उसको जानने से पहले हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि क्रिकेट की सबसे बड़ी संस्था जो है आईसीसी, आप लोग जानते ही हो, जैसे फुटबॉल की फीफा और शतरंज की फिडे, उसी तरह से क्रिकेट को गवर्न करने वाली सबसे बड़ी संस्था है आईसीसी, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, ठीक है। अब आईसीसी जो है हर, हर चार साल बाद वर्ल्ड कप आयोजित करती है या वर्ल्ड कप का आयोजन करती है, हर चार साल में एक बार ये होता है। ऐसा पहला वर्ल्ड कप जो हुआ वो 1975 में हुआ। 1975, 79 और 83, तीन साल लगातार ये वर्ल्ड कप जो हुआ इंग्लैंड में हुआ और इसके फाइनल जो हुए इंग्लैंड के लॉर्ड्स के मैदान में हुए, जिसे कहते हैं हम क्रिकेट का मक्का। अब वर्ल्ड कप जो है क्रिकेट के दो फॉर्मेट में होते हैं, एक टी ट्वेंटी फॉर्मेट में जो हर दो साल में होता है, इस साल 2024 में जून में वेस्ट इंडीज़ और अमेरिका में होने वाला वर्ल्ड कप, और एक होता है 50-50 ओवर के फॉर्मेट में जिसे हम कहते हैं वनडे क्रिकेट। तो ये जिस वर्ल्ड कप की हम बात कर रहे हैं वो वनडे इंटरनेशनल या 50 ओवर वाला क्रिकेट वर्ल्ड कप था। इसमें आपसे जो क्वेश्चन पूछेगा इस वर्ल्ड कप के बारे में, उससे पहले थोड़ा सा पीछे चलें कि सबसे पहले 75 और 79 में दो बार क्रिकेट वर्ल्ड कप लगातार वेस्ट इंडीज़ की टीम ने जीता था। उसके बाद वेस्ट इंडीज़ की टीम कभी वर्ल्ड कप जीत नहीं पाई और इस बार के वर्ल्ड कप के लिए वो क्वालिफाई भी नहीं कर पाई थी। क्लाइव लॉयड कप्तान हुआ करते थे। क्लाइव लॉयड की कप्तानी में वेस्ट इंडीज़ ने लगातार दो बार 1975 और 79 में क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता। भारत ने 1983 में कपिल देव की कप्तानी में पहली बार वर्ल्ड कप जीता था। उसके बाद 2011 में महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में हमने वर्ल्ड कप जीता था, ठीक है। अब उसके बाद मैंने यहाँ जैसे लिखा भी है, पहला विजेता भारत दो बार इसमें विजेता रहा 1983 और 2011 में। अब वर्ल्ड कप सबसे बार ज़्यादा बार जो जीता है वो ऑस्ट्रेलिया ने जीता छः बार। ऑस्ट्रेलिया ने सबसे ज़्यादा छः बार वर्ल्ड कप जीता है क्रिकेट का, पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप सबसे ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया ने छः बार जीता, इस बार जीता है ये छठी बार, ठीक है। अब जो इस बार वाला जो अक्टूबर नवंबर 2023 वाला जो वर्ल्ड कप था भारत में हुआ, और ये जो था तेरहवां वर्ल्ड कप था क्रिकेट का, तेरहवां विश्व कप था। अब तेरहवां विश्व कप चला पाँच अक्टूबर, पाँच अक्टूबर को इसका उद्घाटन मैच था और 19 नवंबर 2023 तक ये चला, ठीक है ना। अच्छा, इस क्रिकेट वर्ल्ड कप के एम्बेसडर कौन थे? आप हमारी जो पुरानी वीडियो देखेंगे ना तो उसमें मैंने इसके डिटेल में काफ़ी बता रखा है, जैसे इसका मैस्कट क्या था, इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन थे क्रिकेट वर्ल्ड कप के, सचिन तेंदुलकर, ठीक है ना। हाँ, तो चलिए, तो इसमें 5 अक्टूबर से 19 नवंबर 2023 तक मैच हुए। उद्घाटन मैच 5 अक्टूबर को, फाइनल 19 नवंबर को। कुल 10 टीमों ने इसमें भाग लिया। 8 टीमों को इसमें डायरेक्ट एंट्री मिली और 2 टीमें जो थी इसमें क्वालिफाई करके आई। जो टीमें क्वालिफाई करके आई वो थी श्रीलंका और हॉलैंड की। मैंने इसमें लिखा भी होगा, क्वालिफायर है श्रीलंका और हॉलैंड। मैंने लिखा वेस्ट और क्रॉस लगा दिया, यानी कि वेस्ट इंडीज इसमें नहीं खेला, वो क्वालिफाई नहीं कर पाया। इस वर्ल्ड कप में कुल 48 मैच खेले गए, कुल 48 मैच खेले गए। फाइनल मैच 19 नवंबर को अहमदाबाद में नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला गया और इसमें भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच फाइनल हुआ। अच्छा, इससे पहले आपसे ये भी पूछेगा कि सेमीफाइनल में, पहले सेमीफाइनल होता है फिर फाइनल होता है, तो सेमीफाइनल में भारत ने न्यूजीलैंड को हराया था और ऑस्ट्रेलिया ने हराया था, ऑस्ट्रेलिया ने हराया था दक्षिण अफ्रीका को। तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में फाइनल हुआ। भारत के कप्तान इस समय भी हैं रोहित शर्मा और ऑस्ट्रेलिया के कप्तान पैट कमिंस। इस वर्ल्ड कप में भारत के कप्तान थे पैट कमिंस और ऑस्ट्रेलिया, सॉरी, ऑस्ट्रेलिया के कप्तान थे पैट कमिंस और भारत के कप्तान थे रोहित शर्मा। भारत ने 240 रन बनाए और ऑस्ट्रेलिया ने आसानी से वो टारगेट चेज कर लिया। इस तरह से ऑस्ट्रेलिया छठी बार क्रिकेट वर्ल्ड कप जीत लिया। अब इसमें कई सारे अवार्ड होते हैं। एक तो फाइनल में मैच का सबसे अच्छा खिलाड़ी कौन रहा, जिसे हम कहते हैं मैन ऑफ द मैच. तो फाइनल में मैन ऑफ द मैच जो रहा वो ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाज ट्रेविस हेड रहे। इन्होंने फाइनल में एक सौ सैंतीस रन बनाए, 137 रन। 100 रनों को शतक कहते हैं क्रिकेट की भाषा में। तो ट्रेविस हेड ऑस्ट्रेलिया के फाइनल में मैन ऑफ द मैच रहे। इसके अलावा विराट कोहली सात सौ पैंसठ रन बना करके सबसे अच्छे बल्लेबाज बने, सबसे ज़्यादा रन बनाए इन्होंने और ये सबसे अच्छे बल्लेबाज भी बने और टूर्नामेंट के सबसे अच्छे खिलाड़ी का पुरस्कार भी विराट कोहली को ही दिया गया। मोहम्मद शमी जो कि भारतीय हैं, उन्होंने 24 विकेट लिए। ये टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले और सबसे अच्छे गेंदबाज बने। ठीक है, कौन? मोहम्मद शमी। इसके अलावा भारत ने एक रिकॉर्ड बनाया कि फाइनल में पहुंचने से पहले जितने ही मैच हुए, जिन्हें हम लीग मैच कहते हैं, भारत ने अपने सारे मैच जीते थे। नौ लीग मैच, क्योंकि, अ, नौ लीग मैच सेमीफाइनल सहित नौ लीग मैच भारत ने जीते थे, लेकिन दसवां फाइनल मैच वो हार गए थे। यानी कि भारत जो था फाइनल से पहले अंत तक इसमें अजेय रहा था। ठीक है, टूर्नामेंट का सबसे अच्छा खिलाड़ी कोहली मैंने आपको बता दिया। मोहम्मद शमी ने 24 विकेट लिए और सबसे अच्छे गेंदबाज ये बने। अच्छा, इस टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा रन विराट कोहली ने बनाए। सबसे ज़्यादा खिलाड़ियों को आउट करना, जो लोग क्रिकेट की नॉलेज नहीं रखते हैं, वैसे तो, अ, ज़्यादातर लोग क्रिकेट की नॉलेज इंडिया में तो रखते ही रखते हैं, क्रिकेट की और फिल्मों की नॉलेज हम लोग सभी रखते हैं। तो, अ, गेंदबाज किसी खिलाड़ी को आउट करता है तो उसे हम कहते हैं विकेट ले लेना। तो सबसे ज़्यादा विकेट लिए मोहम्मद शमी ने, 24 विकेट। ठीक है, अच्छा अच्छा, सबसे ज़्यादा छक्के होता ना, अ, बॉल मारो और गेंद बाउंड्री के पार जाए गिरती तो छक्का कहते हैं। तो सब इस, इस वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा जो छक्के लगाए वो रोहित शर्मा ने 31, और सबसे ज़्यादा शतक लगाए 4, ये दक्षिण अफ्रीकी बल्लेबाज है क्विंटन डी कॉक उसने। और सबसे ज़्यादा हाफ सेंचुरी यानी कि 50 रन, एक पारी में 50 रन आपने बना लिए तो उसे हम अर्धशतक की हाफ सेंचुरी कहते हैं। तो सबसे ज़्यादा हाफ सेंचुरी 9 जो थी वो विराट कोहली की थी।
ठीक है। अच्छा, इसमें एक रिकॉर्ड और बना, जो ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी हैं ग्लेन मैक्सवेल, ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान के बीच मैच हुआ, उसमें ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी ग्लेन मैक्सवेल ने अकेले दम पर अपना मैच जो है तो निकाल लिया था। इसमें ग्लेन मैक्सवेल ने रन बनाए टोटल 201। अच्छा, क्रिकेट में रनों के ऊपर स्टार बना रहता है ना, तो उस, उसका सिंबल है नॉट आउट, यानी कि वो इस पारी में आउट नहीं हुआ। तो ग्लेन मैक्सवेल ने 201 रन बनाए, इसमें से उसने जो 100 रन बना लिए थे वो 40 गेंदों में बनाए। शुरुआती जो 100 रन उसने बनाए वो 40 गेंदों में ही बना लिए थे। तो इस वर्ल्ड कप में, वैसे क्रिकेट वर्ल्ड कप में सबसे तेज शतक का रिकॉर्ड ग्लेन मैक्सवेल का नहीं है, लेकिन इस क्रिकेट वर्ल्ड कप का, जो वर्तमान क्रिकेट वर्ल्ड कप था, इस क्रिकेट वर्ल्ड का, वर्ल्ड कप का सबसे तेज शतक लगाने का रिकॉर्ड ग्लेन मैक्सवेल ने बनाया 40 गेंदों में। और इसकी जो ये 201 रन की पारी थी ग्लेन मैक्सवेल की, कहाँ का हुआ ये? ऑस्ट्रेलिया का। इसकी जो 201 रन की पारी थी वो इस क्रिकेट वर्ल्ड कप की सबसे बड़ी पारी बनी। लेकिन अब तक जो 13 टोटल वर्ल्ड कप हुए हैं उसमें किसी एक पारी में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाला जो बल्लेबाज है वो न्यूजीलैंड का है मार्टिन गुप्टिल, उसका रिकॉर्ड है 237 रन का। ठीक है, आगे चलें। व्यक्तिगत पारी 201 रन ग्लेन मैक्सवेल की और सामूहिक पारी यानी कि ऐसी कौन सी टीम थी जिसने एक पारी में सबसे ज़्यादा रन का रिकॉर्ड बनाया इस वर्ल्ड कप में, तो वो थी दक्षिण अफ्रीका। दक्षिण अफ्रीका ने अफगानिस्तान के खिलाफ 428 रन बनाए थे। फिर सबसे कम रन बनाने वाली टीम कौन सी रही? अफगानिस्तान की टीम मात्र 55 रन पर आउट हो गई इंडिया के खिलाफ। तो इस बार सबसे कम रन बनाने का जो रिकॉर्ड बनाया इस वर्ल्ड कप में 55 रन का अफगानिस्तान ने, वो इंडिया के खिलाफ आउट हुई। हालांकि सभी वर्ल्ड कप की अगर हम बात करें तो सभी वर्ल्ड कप में सबसे कम रन जो हुए हैं, मैंने इसमें शायद लिखा होगा, यहाँ ये लिखा भी है, किसी वर्ल्ड कप में सबसे कम रन जो बनाए हैं वो 36 रन हैं किसके? कनाडा के। ठीक है, आने वाला अगला जो वर्ल्ड कप होगा वो 14वां क्रिकेट वर्ल्ड कप होगा 2027 में। ये होगा साउथ अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नामीबिया। ये तीन देश, तीनों देश मिलकर इसको कराएंगे। कौन कौन? साउथ अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नामीबिया। ठीक है ना। अच्छा, चेतन शर्मा और मोहम्मद शमी दो ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने हैट्रिक ली है। हैट्रिक का मतलब समझते हैं? क्रिकेट में, हॉकी में भी आता है। हॉकी में तो ये है, हॉकी फुटबॉल में कि आपने एक मैच में 3 गोल कर दिए तो उसे हैट्रिक कहते हैं। ठीक है, और 6 गोल कर दिए तो उसे डबल हैट्रिक कह देते हैं। लेकिन क्रिकेट में हैट्रिक का मतलब है, मूल रूप से जो आया है, अगर कोई खिलाड़ी लगातार 3 गेंदों पे 3 बल्लेबाजों को आउट कर दे तो उसे हैट्रिक कहते हैं। अगर 3 लगातार छक्के लगा दिए, छक्कों की हैट्रिक हो गई, चौके लगा दिए, चौकों की हैट्रिक हो गई। तो आमतौर पर हैट्रिक का मतलब है लगातार 3 खिलाड़ियों को आउट कर देना। तो किसी भी क्रिकेट वर्ल्ड कप में पहली बार जो हैट्रिक ली थी वो ली थी चेतन शर्मा ने। भारत के हैं चेतन शर्मा, ये भारत के चीफ सेलेक्टर भी रह चुके हैं, लेकिन एक स्टिंग ऑपरेशन में ये वायरल हो गए, फिर इन्हें इस्तीफा देना पड़ा। चेतन शर्मा 1987 में किसी भी क्रिकेट वर्ल्ड कप में हैट्रिक लेने वाले दुनिया के पहले गेंदबाज थे। इसके अलावा 2019 का जो वर्ल्ड कप था उसमें मोहम्मद शमी ने हैट्रिक ली थी। ये भारत के दूसरे ऐसे खिलाड़ी थे जिन्होंने क्रिकेट वर्ल्ड कप में हैट्रिक ली थी। और खिलाड़ियों ने भी ली है, लेकिन नहीं पूछेगा।
ठीक है, <clears throat> तो पहली हैट्रिक जिसने ली चेतन शर्मा ने। तो आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप में आमतौर पर जो क्वेश्चन आएंगे, आमतौर पर मान लीजिए अगर तीन क्वेश्चन आते हैं तो तीन में से दो क्वेश्चन आपको यहाँ से मिलने चाहिए, बाकी तो पूरा का पूरा सामने समंदर है जीके का, कुछ ही पूछ सकता है, आपको याद आ गया ठीक है, नहीं तो कम से कम इनको आप याद कर लीजिए, ठीक है। आगे चले। अच्छा, अब आपको पता है लगभग हर साल हमारे यहाँ नेशनल गेम्स होते हैं, लेकिन ये अक्सर पोस्टपोन भी होते हैं। कभी तो ऐसा हुआ तीन तीन साल नेशनल गेम्स हुए नहीं है, राष्ट्रीय खेल। अच्छा, जैसे क्रिकेट जैसे खेल है ना, तो ये नेशनल गेम्स में शामिल नहीं होता, क्योंकि क्रिकेट जो है लंबा फॉर्मेट है। टेस्ट मैच होता है पाँच दिन का, फिर पचास पचास ओवर का मैच, ट्वेंटी ट्वेंटी मैच, पूरे पूरे दिन निकल जाते हैं। तो ये आ, नेशनल गेम्स में ज़्यादातर जो होते हैं हॉकी, फुटबॉल, वॉलीबॉल जैसे गेम और ट्रैक एंड फील्ड जैसे कि लंबी ऊंची कूद, चक्का फेंक, भाला फेंक, जो जल्दी निपट जाते हैं, ठीक है ना, आमतौर पर एथलीट्स के और ट्रैक एंड फील्ड के। तो इस तरह के जो खेल होते हैं वो नेशनल गेम्स में खेले जाते हैं। इसी तरह के खेल आप आगे देखेंगे तो ओलंपिक या जो एशियाड गेम्स होते हैं उसमें भी होते हैं। तो आमतौर पर हर साल होने चाहिए नेशनल गेम्स, लेकिन आमतौर पर हर साल होते नहीं हैं। फिलहाल जो ताज़ा जो राष्ट्रीय खेल हुए हैं वो हुए सैंतीसवें। आने वाले अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल उत्तराखंड में होने हैं, आपके रुद्रपुर में भी होगा। आपका जो गुलाबोई डैम है ना, यहाँ पर जो वाटर स्पोर्ट्स की कंपटीशंस होने हैं गुलाबोई डैम में, हम भी चलेंगे देखने, ठीक है। तो नेशनल गेम्स सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल जो हुए हैं दो हज़ार तेईस में हुए हैं, पच्चीस अक्टूबर से नौ नवंबर 2023 तक गोवा में हुए हैं राष्ट्रीय खेल। अब इसका उद्घाटन जो हुआ है वो हुआ है गोवा में मरमू गांव एक शहर है, वहाँ पर है जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम, वहाँ पर इसका उद्घाटन हुआ कब? पच्चीस अक्टूबर को, ठीक है। हो सकता है पूछ ले कि नेशनल गेम्स का उद्घाटन कहाँ हुआ था? गोवा मरमू मरमू गांव के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में। अच्छा, जैसे मान लीजिए आपका या आपका इस समय कोई एग्जाम नहीं है, आपकी एज भी कम है, है ना, आपके दोनों की एज कम है, आपको लगे यार मेरा तो कोई एग्जाम नहीं है, मैं क्यों current affairs पढ़ रहा हूँ, लेकिन अब आपकी आदत बन जाएगी, आपको अंदाज़ा हो जाएगा क्वेश्चन किस तरह से आते हैं current affairs में। जैसे आपने क्रिकेट वर्ल्ड कप हर मैच को आप फॉलो कर रहे हैं, लेकिन पूछेगा क्या, ये चीज़ें आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है ना, ध्यान से सुने ना। तो न्यूज़ आप कहते हैं ना न्यूज़पेपर पढ़ना नहीं आता, तो ऐसे ही धीरे धीरे हमें फॉलो करते रहेंगे, आपको न्यूज़पेपर पढ़ना भी आ जाएगा। खैर, तो राष्ट्रीय खेल सैंतीसवें थे, कहाँ हुए? गोवा में। उद्घाटन कहाँ हुआ? मरगू गाँव में। कब से कब तक चले? पच्चीस अक्टूबर से नौ नवंबर 2023 तक। अब इसमें जो है, हाँ, कुल सैंतीस यूनिट ने भाग लिया। अब मैंने सैंतीस राज्य नहीं लिखा है क्योंकि हमारे यहाँ राज्य भी हैं, केंद्र शासित प्रदेश हैं, राज्य भी हैं, अट्ठाईस राज्य हैं, आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, अट्ठाईस और आठ कितना हो गया? छत्तीस। और एक सेना की टीम अलग से खेलती है राष्ट्रीय खेलों में, ठीक है ना, इसलिए मैंने राज्य नहीं लिखा। आठ केंद्र शासित प्रदेश, अट्ठाईस राज्य और एक टीम जो है सेना की। तो इस तरह से कुल सैंतीस टीमों ने या सैंतीस यूनिट ने भाग लिया और इसमें कुल जो इवेंट्स थे या कुल खेल थे वो थे तैंतालीस। पीटी उषा जो कि भारतीय ओलंपिक संघ की अध्यक्ष हैं वो यहाँ पर थी, है ना। एक तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ, मतलब भारतीय ओलंपिक संघ, तो ओलंपिक से संबंधित जितनी भी गतिविधियां होती हैं उन सबको कौन गवर्न करेगा? भारतीय ओलंपिक संघ का अध्यक्ष। तो भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष कौन है इस समय? पीटी उषा, ठीक है ना।
अच्छा, इन खेलों का, ये जो सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल थे, इनका आदर्श वाक्य क्या था? इनका आदर्श वाक्य या मोटो था गेट सेट गोवा। इनका मोटो या आदर्श वाक्य था गेट सेट गोवा। और इनका मैस्केट माने शुभंकर, मैस्केट का मतलब शुभंकर, मैस्केट या शुभंकर जो था एक पशु है गौर, जंगलों में मिलता है, है ना। जंगल में सबसे बड़ा पशु कौन सा मिलता है? हाथी, है ना। हाथी से ऊंचा होता है जिराफ, लेकिन आमतौर पर जंगल में सबसे बड़ा पशु किसे कहते हैं आप? हाथी। तो गौर जो है इसका नाम है इंडियन बायसन, वैज्ञानिक नाम है इसका। गौर को भारत में जिसे गौर कहते हैं उसे कहते हैं इंडियन बायसन। अच्छा, ये इंडियन बायसन या गौर क्या है? भारत में जितने जंगली मवेशी मिलते हैं, मवेशी समझते हैं, भैंस गाय, इन्हें मवेशी कहते हैं, ठीक है ना। भैंस गाय, ऊँट नहीं आता मवेशी में, ध्यान रखना। भैंस गाय बकरी, समझ रहे ना, और इसी जैसे जो अन्य पशु हैं, नील गाय वगैरह, इन्हें हम कहते हैं मवेशी। तो भारत में जंगलों में जितने मवेशी मिलते हैं उनमें ये सबसे बड़ी यानी सबसे बड़े आकार की नस्ल है गौर, ठीक है। अब गौर जो है, उत्तराखंड का राजकीय पशु क्या है? कस्तूरी मृग, है ना। और यूपी का राजकीय पशु क्या है? पशु यूपी का बारहसिंगा, यूपी का राजकीय पशु बारहसिंगा है। तो गोवा का राजकीय पशु है गौर, क्या है? गौर। तभी तो मैं कहता हूँ यूपी का फॉर्म भरा करो, भरा करो, एग्जाम भी दिया करो, उसके बहाने पढ़ते रहते हो ना। नहीं सर हम तो यूपी में नौकरी करने नहीं जाएंगे, क्यों भी नहीं माने, निकाल के तो दिखाओ, ठीक है। अच्छा खैर, तो गौर जो है गोवा का राजकीय पशु है, ठीक है। गौर का वैज्ञानिक नाम क्या है? इंडियन बायसन। ये इन खेलों का मैस्कट या शुभंकर था और इसको नाम दिया गया मोगा। गौर को क्या नाम दिया गया? मोगा। और मोगा जो है, अच्छा गोवा में कौन सी भाषा चलती है? कोंकणी। कोंकणी भाषा में मोगा शब्द का अर्थ है प्रेम। तो गौर यानी कि इंडियन बाइसन, जो कि जंगलों में, भारतीय जंगलों में मिलने वाला सबसे बड़ा पशु है, भारतीय जंगलों में मवेशियों में मिलने वाला सबसे बड़ा पशु है। यह है गोवा का राजकीय पशु है, ठीक है ना। कोंकणी भाषा में इसको नाम दिया गया मोगा, और मोगा का मतलब है प्रेम। ये था सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का मैस्कट। और सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में पहले नंबर पर कौन रही, कौन रहा? सेना की टीम, ठीक है ना। अच्छा, अब इन खेलों में सबसे बेहतरीन प्रदर्शन करने के लिए, यानी कि तरह तरह के खेलों में सबसे बेहतरीन प्रदर्शन करने के लिए सबसे अच्छी टीम के लिए एक ट्रॉफी दी जाती है, राजा भालिदर सिंह ट्रॉफी, वो मिली महाराष्ट्र को, ठीक है। ठीक है साहब, ठीक है ना, ओके। तो खैर इन खेलों में, अब अगर हम इन खेलों की बात करें तो इन खेलों में पहले नंबर पर कौन रहा? इन खेलों में पहले नंबर पर रहा, इसको फिर से देख लें, इसमें पार्टिसिपेंट्स कितने हैं? 28 राज्य, 8 केंद्र शासित प्रदेश, सेना, कुल मिलाकर के 37 यूनिट। और कितने खेलों में? 43 खेलों में, ठीक है। अच्छा, इन खेलों में जो पहले नंबर पर टीम रही वो रही महाराष्ट्र की, दूसरे नंबर पर सेना की और तीसरे नंबर पर हरियाणा की। नंबर 1 महाराष्ट्र, नंबर 2 सेना और नंबर 3 किसकी टीम रही? हरियाणा की टीम, ठीक है। अच्छा, हालांकि ये पूछेगा नहीं, लेकिन खुदा ना खास्ता पूछ ले तो महाराष्ट्र को जो मेडल मिले हैं 80 गोल्ड, 69 सिल्वर और 79 ब्रॉन्ज, कुल मिलाकर 228, 228 मेडल इसको मिले। लेकिन ये जरूर पूछेगा कि पहले नंबर पर कौन रहा। पहले नंबर पर महाराष्ट्र, दूसरे नंबर पर सेना और तीसरे नंबर पर हरियाणा। ठीक है, अच्छा ओके। अच्छा, यूपी का इनमें कितने स्थान रहा? पंद्रहवां। उत्तर प्रदेश का, अब जब उत्तर प्रदेश का एग्जाम आप देंगे तो पूछेगा जरूर, यूपी का इसमें स्थान रहा पंद्रहवां और 11 स्वर्ण, 24 रजत और 36 कांस्य पदक, टोटल इकहत्तर पदक। उत्तराखंड का आप एग्जाम देंगे जरूर पूछेगा, उत्तराखंड का इनमें स्थान रहा पच्चीसवां, तीन स्वर्ण, सात रजत और चौदह जो थे वो कांस्य, कुल चौबीस पदक उत्तराखंड के लोगों ने या उत्तराखंड के खिलाड़ियों ने जीते। ठीक है, अब आगे चले तो सबसे पहले जो राष्ट्रीय खेल हुए थे 1924 में लाहौर में हुए थे। सबसे पहले राष्ट्रीय खेल 1924 में लाहौर में हुए थे और आज़ादी के बाद जो पहले राष्ट्रीय खेल हुए थे 1948 में लखनऊ में हुए थे। आज़ादी के बाद के पहले राष्ट्रीय खेल 1948 में लखनऊ में। ठीक है, आने वाले अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल कहाँ होने? उत्तराखंड में। ठीक है, अच्छा, इन खेलों में, इन राष्ट्रीय खेलों में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी या सर्वश्रेष्ठ एथलीट का जो अवार्ड मिला पुरुषों में, वो मिला श्रीहरि नटराज को। ये कर्नाटक के हैं और तैराक हैं। इन्होंने आठ गोल्ड, एक सिल्वर और एक कांस्य, कुल मिलाकर के दस और सबसे ज़्यादा पदक जीते। ठीक है, सबसे अच्छे खिलाड़ी रहे ये पुरुषों में श्रीहरि नटराज, कहाँ के? कर्नाटक के तैराक। महिलाओं में ये पुरस्कार जो है ज्वाइंट रूप से दिया गया। एक है संयुक्ता प्रसेन काले महाराष्ट्र की और दूसरी है प्रणीति नायक उड़ीसा की। ठीक है ना, दो लोगों के बीच में ये बटा महिलाओं में। आने वाले छः महीने तक ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। आप कोई भी एग्जाम दें, चाहे IAS का एग्जाम दें या IAS एस आई का एग्जाम दें, कोई भी एग्जाम आप दें, इन्हीं में से सवाल पूछे जाएंगे। ठीक है, यह है कि आप जब एसआई का एग्जाम देने जाएंगे ना तो आपसे मैस्कट पूछ सकता है, है ना, वो ये जो मेडल टैली है ना ये नहीं पूछेगा, ये पूछ सकता है पहले नंबर पर कौन रहा। IAS का एग्जाम देने जाएंगे तो वो पूरी की पूरी मेडल टैली आपसे पूछ सकता है और ये पूछ सकता है कि श्रीहरि नटराज क्या खेलते हैं, थोड़ा सा एडवांस चला जाता है ना वो, और उन्होंने कितने पदक जीते। खैर, अच्छा, अब विराट कोहली ने कई सारे रिकॉर्ड बनाए। विराट कोहली किसी परिचय के मोहताज तो है नहीं, सभी जानते हो। क्षमा क्या खेलते हैं विराट कोहली? कौन सा खेल खेलते हैं? क्रिकेट खेलते हैं ना, हाँ। तो विराट कोहली ने 15 नवंबर को, अभी यही जो वर्ल्ड कप हुआ हमारे यहाँ, इसी वर्ल्ड कप में 15 नवंबर को एक अचीवमेंट पाया। वैसे अचीवमेंट माने पाना ही होता है, तो इसको हम कह सकते हैं इन्होंने एक उपलब्धि पाई। ठीक है, क्या उपलब्धि पाई? 15 नवंबर को मुंबई में स्टेडियम है Wankhede stadium, Wankhede stadium cricket का है मुंबई में। यहाँ पर इन्होंने वनडे मैचों में पचासवां शतक बनाया और अभी तक क्रिकेट में वनडे मैचों में सबसे ज़्यादा शतक का जो रिकॉर्ड था वो सचिन तेंदुलकर का था, उनचास शतक का। ठीक है, इन्होंने पचासवां शतक बनाया और सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड तोड़ दिया। तो आपसे पूछ सकता है, कई सारे क्वेश्चन हो गए कि सबसे ज़्यादा शतक का रिकॉर्ड वनडे में, वनडे में बात कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा शतक का रिकॉर्ड विराट कोहली कितने? पचास। किसका रिकॉर्ड तोड़ा? सचिन का, उनचास का। कहाँ तोड़ा? मुंबई वानखेड़े। कब? पंद्रह नवंबर को। क्लियर है?
ओके, अच्छा अब एक चीज़ और है, मैंने लिख दिया है जानबूझ के, क्या पता पूछ ले कि वनडे मैचेज में सबसे ज़्यादा रन किसने बनाए हैं अब तक। तो वनडे मैचेज में सबसे ज़्यादा रन जो बनाए हैं, ओडीआई माने one day international, one day international, ठीक है ना। तो एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच या वनडे मैच में सबसे ज़्यादा रन जो बनाए हैं, नंबर एक सचिन तेंदुलकर, नंबर दो विराट कोहली और नंबर तीन रिकी पॉन्टिंग, ठीक है। तो विराट कोहली अगर ऐसे ही खेलते रहे तो काफ़ी आगे जाएंगे। अच्छा, एक होता है ना ICC hall of fame, international cricket council hall of fame, तो इसमें किसी खिलाड़ी को कोई कैश अवार्ड नहीं दिया जाता है, लेकिन उसने जीवन भर खेल की जो सेवा की है, उसमें जो उपलब्धियां पाई हैं, कैसे खेल में उसने अनुशासन दिखाया, बिना किसी विवादों में रहा, खेल की उसने सेवा की, वो खेल के माध्यम से प्रेम भाईचारे का संदेश दिया। तो ऐसे खिलाड़ियों को सम्मानित करने के लिए आप आमतौर पर रिटायरमेंट के बाद आईसीसी जो है सम्मान देती है, उसे कहते हैं आईसीसी हॉल ऑफ फेम, ठीक है। तो आईसीसी हॉल ऑफ फेम में फिर से कुछ भारतीय खिलाड़ी चुने गए हैं या उसमें शामिल किए गए, रखे गए हैं। तो आईसीसी हॉल ऑफ फेम में भारत से सबसे पहले जो रखे गए थे या लिए गए थे वो दो खिलाड़ी लिए गए थे सबसे पहले एक ही साथ, सुनील गावस्कर और बिशन सिंह बेदी। बिशन सिंह बेदी का पिछले साल देहांत भी हुआ, आपने सुना होगा ना, स्पिनर थे, गेंदबाज थे। सुनील गावस्कर तो एक्टिव हैं, स्वस्थ हैं, तंदुरुस्त हैं और ईश्वर करे उन्हें लंबी उम्र मिले। तो सबसे पहले जो आईसीसी हॉल ऑफ फेम में भारत से जो शामिल हुए थे सुनील गावस्कर और बिशन सिंह बेदी, ठीक है ना। उसके बाद अब उसके बाद अब दो खिलाड़ी और शामिल किए गए हैं, एक डायना इदुलजी और दूसरे वीरेंद्र सहवाग। डायना इदुलजी और वीरेंद्र सहवाग। अच्छा, डायना इदुलजी जो हैं ये महिला क्रिकेटर हैं। साइना, आपको नींद आ रही है? लगा ऐसी, ठीक है। तो डायना इदुलजी जो हैं ये हैं महिला क्रिकेटर। तो ये आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली भारत की पहली महिला क्रिकेटर हैं, विश्व की नहीं, भारत की पहली महिला क्रिकेटर हैं डायना इदुलजी। और इनके साथ कौन शामिल हुए हैं? वीरेंद्र सहवाग। तो इस तरह से आईसीसी हॉल ऑफ फेम में अब तक जो हैं भारत से कुल नौ खिलाड़ी शामिल हो चुके हैं। वैसे टोटल इसमें 112 हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया के हैं। ओके, इतना नहीं पूछेगा बट IAS से पूछ सकता। टोटल 112 हैं और सबसे ज़्यादा किसके हैं? ऑस्ट्रेलिया के हैं, ठीक है। अच्छा, अब क्रिकेट में एक नियम होता है टाइम आउट का, उसका सिंपल सा बात है, इतना चर्चित हुआ सभी लोग जान गए होंगे कि एक बल्लेबाज आउट हो गया तो अगले बल्लेबाज को उसके दो मिनट के भीतर क्रीज पर आकर के अपना गार्ड ले लेना चाहिए। कभी क्रिकेट खेलते हो देखो, बैट्समैन आता है और बल्ला ठोकता है, अंपायर से पूछता है लेग स्टंप, मिडिल स्टंप या ऑफ स्टंप, पूछता है भाई मेरा बल्ला सही रखा, कहता हाँ ठीक है। तो इसे कहते हैं गार्ड ले लेना, यानी कि वो खेलने के लिए तैयार हो गया। तो एक खिलाड़ी के आउट होने के बाद अगले खिलाड़ी को दो मिनट के भीतर क्रीज पर आकर के अपना मैदान संभाल लेना चाहिए, खेलने के लिए तैयार होना चाहिए। लेकिन बांग्लादेश और श्रीलंका का मैच हो रहा था, उसमें एक खिलाड़ी आउट हुआ, दूसरे खिलाड़ी आए एंजेलो मैथ्यूज। एंजेलो मैथ्यूज आए तो किसी वजह से उन्हें तैयार होने में, मैदान में पहले आ गए वो, लेकिन तैयार होने में हेलमेट वगैरह उनको कुछ दिक्कत हो गई थी, तो तैयार होने में उन्हें थोड़ा सा टाइम लग गया ज़्यादा, दो मिनट से ज़्यादा।
बांग्लादेशी कप्तान थे शाकिबुल हसन। क्या थे? शाकिबुल हसन। उन्होंने अपील की टाइम आउट के लिए। एम्पायर ने कहा भाई ठीक है, नियम तो नियम है, आउट हो गए। तो एंजेलो मैथ्यूज इस तरह से क्रिकेट के, इंटरनेशनल क्रिकेट के इतिहास में टाइम आउट के रूप में आउट होने वाले पहले खिलाड़ी रहे, ठीक है ना। और ये जो विकेट होता है बॉलर के खाते में नहीं जाता है। और एक ही गेंद पे दो खिलाड़ी आउट हो गए, भाई एक तो आउट हो ही गया, दूसरा आने में देर कर दिया, तो एक ही गेंद पे कितने खिलाड़ी आउट हो गए? दो। और ये विकेट जो होता है बॉलर के खाते में नहीं जाता, इसे कहते हैं time out. Okay, Angelo Mathews पूछेगा जरूर किसी ना किसी जगह में, आप देख लेना कहाँ के हैं, श्रीलंका के हैं, ठीक है, अवश्य पूछेगा। ओके, मैंने लिखा भी है टाइम आउट एंजेलो मैथ्यूज कहाँ के थे? लंका के, वर्सेस किसके खिलाफ? बांग्लादेश के खिलाफ, है ना। तो चलिए जरा बेटा रोकना, मैं थोड़ी सांस ले लूं। अरे बाबा पानी पिलाओ। तो चलो खैर आगे चलें। अच्छा शतरंज आप जो जानते हो ना, शतरंज का खेल चेस, तो जिस तरह से क्रिकेट को गवर्न करती है आईसीसी, उसी तरह से शतरंज की सबसे बड़ी संस्था है फिडे। जैसे फुटबॉल की सबसे बड़ी संस्था क्या है? फीफा। ये सवाल भी आते हैं, फीफा फुटबॉल की सबसे बड़ी संस्था है और शतरंज की सबसे बड़ी संस्था है फिडे। तो फिडे जो है हर साल वर्ल्ड चैंपियनशिप कराती है, ठीक है, हर साल वर्ल्ड चैंपियनशिप कराती है। और जो वर्ल्ड चैंपियनशिप होती है उसमें जो मुकाबला होता है केवल दो खिलाड़ियों के बीच में होता है। एक खिलाड़ी वो जो इस साल का चैंपियन था, अगले साल फिर खेलेगा वो। जो खिलाड़ी इस साल का चैंपियन है वो अगले साल फिर खेलेगा अपनी चैंपियनशिप को बचाने के लिए, दूसरा उसे चैलेंज करेगा खुद चैंपियन बचने के लिए, समझ गए। फाइनली जैसे आप लोग देखते हो ना आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप चल रही है, तो पूरे साल टूर्नामेंट होते हैं, टेस्ट मैचेज होते हैं पूरे साल, और टेस्ट मैचेज में पॉइंट्स मिलते हैं। लास्ट में एक डेडलाइन होती है कि उस तारीख को जो दो टीमें होंगी टॉप पर उनके बीच में फाइनल होगा, है ना, होता है ना। तो उसी तरह से शतरंज की जो संस्था फिडे है वो शतरंज का की विश्व चैंपियनशिप कराती है हर साल। उसमें केवल दो खिलाड़ी खेलेंगे, एक जो इस साल का चैंपियन है और दूसरा अगले साल जो उसे चैलेंज देगा। अब उसे चैलेंज कौन देगा? उसे चैलेंज देगा <coughs> कैंडिडेट, एक टूर्नामेंट का नाम है कैंडिडेट्स वर्ल्ड कप। कौन सा टूर्नामेंट? कैंडिडेट्स, कैंडिडेट शब्द है ना, अभ्यर्थी, तो कैंडिडेट्स वर्ल्ड कप ये शतरंज का है टूर्नामेंट। एक क्वेश्चन हो गया किसका टूर्नामेंट है? शतरंज का टूर्नामेंट है, कैंडिडेट्स वर्ल्ड कप। अब इसमें खेलने के लिए क्वालिफाई करना पड़ता है, छोटे छोटे टूर्नामेंट होते हैं, उस टूर्नामेंट्स में आपने जीते इतने पॉइंट्स आपने पा लिए, तो उन टूर्नामेंट्स के आधार पर आप जो है क्वालिफाई करेंगे कैंडिडेट्स वर्ल्ड कप के लिए। ओके, अब जो कैंडिडेट्स वर्ल्ड कप का विनर होगा वो चैंपियनशिप के लिए पिछले साल के चैंपियनशिप से भिड़ेगा।
ठीक है ना? अगर बात समझ में नहीं आई हो तो इसको बैक करके फिर से सुन लेना। तो इस तरह से ये जो फिडे कैंडिडेट्स वर्ल्ड कप है, मैंने लिखा भी है, इसका विनर पिछले वर्ल्ड चैंपियन से विश्व चैंपियनशिप के लिए भिड़ेगा। ओके, अच्छा आगे चलें। अब आता है एक टूर्नामेंट है FIDE grand FIDE grand Swiss शतरंज टूर्नामेंट 2023 का है। तो टूर्नामेंट का पूरा नाम क्या है? फिडे ग्रैंड स्विस शतरंज टूर्नामेंट 2023 स्विट्जरलैंड में हुआ। ठीक है, इस टूर्नामेंट को जो जीता वो दोनों ही भारतीय थे। ये टूर्नामेंट पुरुष वर्ग में जीता विदित गुजराती ने और महिला वर्ग में जीता आर वैशाली ने। दोनों ही जो है भारतीय हैं। पुरुष वर्ग में विदित गुजराती और महिला वर्ग में आर वैशाली, इन दोनों ने ये टूर्नामेंट जीत लिया। ठीक है, इस तरह से इन्होंने किसके लिए क्वालिफाई कर लिया? कैंडिडेट्स वर्ल्ड कप के लिए। अब अगर ये कैंडिडेट वर्ल्ड कप में विनर रहे तो चैंपियनशिप के लिए खेलेंगे। ठीक है, अब आगे चले। अब इन्होंने किसके लिए क्वालिफाई कर लिया? कैंडिडेट्स वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई कर लिया। अब मैंने लिखा नाव, नाव का मतलब अब, नाव का मतलब आइए आगे चलते हैं। अब होता है क्या, महिला ग्रैंड मास्टर। अब शतरंज में एक होता है ग्रैंड मास्टर और एक होता है महिला ग्रैंड मास्टर। तो जो केवल महिला ग्रैंड मास्टर है वो टाइटल केवल महिलाओं को दिया जाता है। ग्रैंड मास्टर दो तरह के हुए, एक महिला ग्रैंड मास्टर और एक ओवरऑल ग्रैंड मास्टर। तो महिलाओं के लिए अलग से महिला ग्रैंड मास्टर नाम भी बना हुआ है। इसके अलावा जो खाली जिसको हमने नाम देते हैं ग्रैंड मास्टर, उसमें पुरुष या महिला कोई भी हो सकता है। पुरुष ग्रैंड मास्टर भी हो सकता है और महिला ग्रैंड मास्टर भी हो सकता है। तो अभी तक भारत में 23 या 24, मुझे एग्जैक्ट डाटा पता नहीं है, 23 या 24 महिला ग्रैंड मास्टर हैं। लेकिन खाली ग्रैंड मास्टर यानी कि जिसमें पुरुष या महिला कोई भी हो सकता है, केवल ग्रैंड मास्टर का खिताब पाने वाली महिलाएँ जो हैं केवल तीन हैं। सबसे पहले कोनेरू हम्पी, मैं दिखा देता हूँ आपको, ढूंढना पड़ेगा, ठीक है, किधर गया, मैंने नाम लिखा है, महिला ग्रैंड मास्टर। ग्रैंड मास्टर भारत से कुल कितनी है? तीन है। एक आर वैशाली, दूसरी डी हरिका, डी हरिका और तीसरी है कोनेरू हम्पी। ये कोनेरू हम्पी जो हैं, हमारे बचपन में हम देखते थे इनको, तो ये भारत से ग्रैंड मास्टर बनने वाली पहली महिला थी कोनेरू हम्पी, ठीक है ना। और पहली महिला ग्रैंड मास्टर बनने वाली भारत की जो थी, ध्यान रखना महिला ग्रैंड मास्टर अलग है और ग्रैंड मास्टर अलग है, ठीक है ना। ग्रैंड मास्टर से छोटा टाइटल होता है इंटरनेशनल ग्रैंड मास्टर। पहले इंटरनेशनल ग्रैंड मास्टर का टाइटल मिलता है, फिर ग्रैंड मास्टर का टाइटल मिलता है, और महिला ग्रैंड मास्टर का टाइटल अलग है। तो भारत की पहली महिला ग्रैंड मास्टर जो थी वो थी भाग्यश्री थिप्से, ठीक है। लेकिन ओवरऑल वर्ग में चाहे पुरुष या महिला कोई डिस्क्रिमिनेशन ना हो, उसमें ग्रैंड मास्टर जो थी पहली वो थी कोनेरू हम्पी, फिर बनी डी हरिका और अब इस समय बनी है आर वैशाली, ठीक है। अच्छा, आर वैशाली जो है चेन्नई की हैं। मजे की बात है, इनके जो भाई हैं आर प्रज्ञानंदा, अभी 20-22 साल के हैं, बोलो आर प्रज्ञानंदा, वो भी चेस चैंपियन है।
वो भी चेस चैंपियन है, वर्ल्ड चैंपियनशिप खेल चुके हैं वो भी, पिछले साल वर्ल्ड चैंपियनशिप में उपविजेता रहे थे, मैग्नस कार्लसन से हारे थे। इसका मतलब क्या है, कैंडिडेट्स वर्ल्ड कप उन्होंने जीता और जो पिछला चैंपियन मैग्नस कार्लसन था उनसे उन्होंने वो भिड़े, किसके लिए, वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए। अच्छा, जरूरी नहीं है कि आपसे कैंडिडेट्स वर्ल्ड कप पूछे या फिडे पूछे, आपसे यही पूछेगा ये खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है। तो मैग्नस कार्लसन कहाँ का है, नॉर्वे का है, शतरंज खेलता है, भाग्य से से शतरंज की, और आर वैशाली शतरंज की, समझ रहे ना। तो आर वैशाली जो थी, आर वैशाली जो है भारत की सबसे नई और एटी फोर्थ चौरासीवें नंबर की जो है ग्रैंड मास्टर है आर वैशाली। आर वैशाली भारत की चौरासीवें नंबर की ग्रैंड मास्टर है इस समय, ठीक है। तो भारत से कुल तीन महिला ग्रैंड मास्टर हैं, सबसे पहले कनेरू हम्पी, फिर डी हरिका और उसके बाद ताज़ा तरीन आर वैशाली। कितने नंबर की हैं ये? चौरासी नंबर, मैंने लिखा नवीनतम, ठीक है, ध्यान रखना है। अच्छा, अब एक चीज़ और है यहाँ पर कि आर प्रज्ञानंदा और आर वैशाली दोनों सगे भाई बहन हैं, तो ग्रैंड मास्टर शतरंज में ग्रैंड मास्टर बनने वाली भाई बहन की ये पहली जोड़ी है वर्ल्ड में। शतरंज में ग्रैंड मास्टर बनने वाली ये भाई बहन की पहली जोड़ी है। समझ में आ रहा भाई? हैं? तो बात क्यों ले लो हैं? हैं, पता नहीं, डिप्रेशन के शिकार हो गए क्या? हैं, नींद आती है? हैं, नहीं आती? रात को नहीं आती? रात को आती है खूब? हम्म, फिर क्यों ऐसा उबासी ले रहे हो? चलो खैर, तो अब आगे चलें। क्रिकेट में हमारे हमारे देश में जो फर्स्ट क्लास क्रिकेट की सबसे बड़ी ट्रॉफी है वो है रणजी ट्रॉफी, ठीक है। लेकिन टी ट्वेंटी क्रिकेट की हमारे देश में जो घरेलू ट्रॉफी है टी ट्वेंटी क्रिकेट की, वो सबसे बड़ी है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, घरेलू टी ट्वेंटी टूर्नामेंट। जैसे तो देखते हो ना आईपीएल वाला, है ना, हाँ, फिर आने वाला मार्च में आईपीएल शुरू हो जाएगा, पहले आईपीएल है फिर वर्ल्ड कप है, है ना, हाँ। उससे पहले पाकिस्तान सुपर लीग है और आजकल चल ही रहा Dubai international, Bangladesh premier league और South African T twenty league. Confuse हो जाते हैं कौन सा देखें कौन सा छोड़ें, तो हम तो दुबई इंटरनेशनल लीग देख रहे हैं, उसमें ज़्यादा अच्छे खिलाड़ी खेल रहे हैं। खैर, तो <laughs> फिर उसके बाद आईपीएल देखेंगे, उससे पहले पाकिस्तान का होगा पीएसएल। तो कहाँ थे भाई? तो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी जो है घरेलू, भारत की घरेलू टी ट्वेंटी क्रिकेट टूर्नामेंट की सबसे बड़ी ट्रॉफी है, हर साल होती है। इस बार ये जीता है पंजाब ने, पंजाब की टीम ने जीता है और पंजाब की टीम के जो कप्तान थे वो थे मनदीप सिंह, ठीक है। क्रिकेट की एक और ट्रॉफी है विजय हजारे ट्रॉफी, ये हरियाणा ने जीती। किसने जीती है? हरियाणा ने। ओके, आगे चलें। अच्छा, दिसंबर 2023 में भारतीय जो महिला टीम है क्रिकेट की, उसने एक कारनामा किया है। पुरुषों का जो टेस्ट मैच होता है क्रिकेट का वो पाँच दिन का होता है, महिलाओं का टेस्ट मैच क्रिकेट का होता है चार दिन का, ठीक है। तो भारतीय महिला टीम ने इंग्लैंड की महिला टीम को एक टेस्ट मैच में हरा दिया, लेकिन उन्होंने उसमें एक रिकॉर्ड बनाया। रिकॉर्ड क्या बनाया कि रनों के मामले में, सबसे ज़्यादा रनों के मामले में या रनों के अंतर से जीतने के मामले में उन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया। यानी कि इतने रनों से उन्होंने इंग्लैंड को हराया कि वो क्या बन गया, वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया। बात समझ में आई शमा? हाँ, ठीक है।
ठीक है साहब। अच्छा, शिलोंग में नेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप हो गई, घूसों वाली है बॉक्सिंग चैंपियनशिप, जो बचपन में हम सभी लड़ते हैं ना, है ना, नाक वाक तोड़वाते हैं। तुमने तोड़वाई नाक बचपन में? तोड़ी? <laughs> अच्छा ठीक है। तो शिलांग में <laughs> ये अच्छा चुटकुला हो गया। तो शिलांग में नेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप हो गई। तो इस नेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप शिलांग में हुई 2023 में। इसमें सबसे अच्छा बॉक्सर जो रहा वो रहा आकाश सांगवान। कौन रहा? आकाश सांगवान। ठीक है, आगे चलें। देखना कोई फोन आ रहा है क्या? देखना, मुझे लग रहा है कोई भैया बाहर खड़े होकर मुझे कॉल कर रहे हैं, देख लेना है। चलें आगे। नाउ बैडमिंटन, मैंने यहाँ लिखा है बैडमिंटन। तो बैडमिंटन में दो खिलाड़ी हैं, खूब चल रहे हैं, दोनों एक साथ मिलकर खेलते हैं, डबल्स, हिंदी में कहते हैं युगल, हिंदी में क्या कहते हैं? युगल। एक है सात्विक साईराज रैंकी रेड्डी, एक ही नाम है ये, ठीक है। जैसे नील नितिन मुकेश है ना, उसमें काफ़ी मीम्स भी बनते हैं, तो नील नितिन मुकेश एक ही आदमी का नाम है, है ना। सबसे पहले मुकेश हुए फेमस सिंगर, उनके बेटे नितिन मुकेश वो भी सिंगर थे, और उनके बेटे नील नितिन मुकेश जो कि एक्टर हैं। तो सात्विक साईराज रैंकी रेड्डी, ये एक ही आदमी का नाम है, एक ही खिलाड़ी का नाम है, बैडमिंटन है ये। बैडमिंटन खिलाड़ी को क्या कहते हैं? शटलर। क्या कहते हैं? शटलर नहीं, शटलर। क्या कहते हैं? मैंने शटलर बोल दिया ना, हाँ शटलर, ठीक है ना। और टेबल टेनिस खिलाड़ी को क्या कहते हैं? पैडलर, ठीक है। हाँ, तो ये शटलर हैं ये। तो सात्विक साईराज रैंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी, ये दोनों ही जो हैं शटलर हैं, यानी कि बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। नवंबर 2023 में इन्होंने चाइना मास्टर्स में ये उप विजेता बने, यानी कि फाइनल में हार गए, उप विजेता बने। इसके अलावा इन्होंने एशियन गेम्स का गोल्ड मेडल भी जीता है, और भी बहुत सारे इन्होंने टाइटल्स जीते हैं। कौन आपसे पूछ सकता है कि ये क्या खेलते हैं? सात्विक साईराज रैंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी बैडमिंटन खेलते हैं। लक्ष्य सेन, लक्ष्य सेन और चिराग सेन क्या खेलते हैं? आप बताओ, लक्ष्य सेन और चिराग सेन क्या खेलते हैं? उत्तराखंड के ही हैं, अल्मोड़ा के। इसमें से एक साल के सबसे अच्छे खिलाड़ी बने हैं। क्या खेलते हैं? लक्ष्य सेन और चिराग सेन उत्तराखंड के ही, अल्मोड़ा के क्या खेलते हैं? हैं? डूब मरो, डूब मरो खेलते हैं, डूब मरो। वो उत्तराखंड का है, तुम यही तुम्हारे पास कहीं अल्मोड़ा ज़्यादा दूर थोड़ी हुआ। बैडमिंटन खेलते हैं ये, क्या खेलते हैं? वो थोड़ा अखबार तो पढ़ा करो, कल को अखबार पढ़ के जरूर आना, ठीक है? ज़रूर अखबार पढ़ के आना, मैं क्वेश्चन पूछूँगा। हैं तुम्हारे अखबार आता है? आता ही नहीं होगा। तो एक घंटे पहले कोचिंग आओ, यहाँ बैठ के अखबार पढ़ो, ठीक है? यहाँ अखबार रखा रहता है, दो घंटे पहले आओ। नए नए बच्चों को दो घंटे लगेंगे एक अखबार पढ़ने में, तीन अखबार पढ़ने बैठ के दो घंटे बैठ के अखबार पढ़ो। और टाइम पे आएंगे, आएंगे लेट, साढ़े तीन की क्लास है, चार बजे आएंगे, साढ़े तीन की क्लास है, दो बजे आके बैठ जाओ, अखबार पढ़ो, अखबार पढ़ो। लाइब्रेरी रखी है सामने, कोई ताला नहीं रहता उसमें, चुरानी है तो चुरा के भी ले जाओ, वो रखी किताबें, वो रखी हैं किताबें पढ़ो, लेकिन अखबार जरूर पढ़ो, ठीक है?
अखबार घर में नहीं आता, यहाँ डेली आता, यहाँ पढ़ो अखबार। तुम्हारे लिए तो है ये सब। तुम लोग पैसे दे के लाइब्रेरी में पढ़ने जाते हो, यहाँ बैठो तुम आराम से, अगर पढ़ना चाह रहे हो दिन भर बैठ के पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर पढ़ना चाहते हो तो यहाँ दिन भर बैठ के पढ़ो, ठीक है ना। और सोना चाहते हो तो यहाँ कोई जगह नहीं है, ठीक है ना। सोना चाहते हो, मस्ती करना चाहते हो तो यहाँ कोई जगह नहीं है। लेकिन अगर पढ़ना चाहते हो तो पूरा दिन ही कोचिंग खुली है, रात को भी सो जाओ यहीं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बैठ के पढ़ो यहाँ पर, इससे बढ़िया जगह तुम्हें पढ़ने के लिए कहीं नहीं मिलेगी। यहाँ तो कोई डिस्टर्ब करने वाला है ही नहीं, मैं आता हूँ मुझसे पहले कोई आता ही नहीं यहाँ पर, ठीक है। पढ़ाई करो। कहाँ थे? हाँ अच्छा, तो चिराग सेन जो हैं, अच्छा हाँ, चिराग सेन जो बैडमिंटन की नेशनल चैंपियनशिप हुई है, मैं यहाँ लिखना भूल गया हूँ, हाँ ये लिखा तो है यार, बैडमिंटन की नेशनल चैंपियनशिप 2023 की, बैडमिंटन की राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2023 की, इसमें चिराग सेन ने पुरुषों में और अनमोल खर्ब ने महिलाओं में टाइटल जीता। यानी कि राष्ट्रीय चैंपियन कौन बने? चिराग सेन पुरुष वर्ग में, अल्मोड़ा उत्तराखंड के हैं ये, और अनमोल खर्ब कहाँ की हुई? हरियाणा की, ठीक है। आगे बैठिए बैठिए। अच्छा, इंदिरा गांधी के नाम पर ये उत्तर प्रदेश सरकार कराती है इंदिरा मैराथन के नाम से, ठीक है ना। उत्तर प्रदेश सरकार कराती है इंदिरा मैराथन, प्रयागराज इलाहाबाद में हुई। मैराथन जोड़ दो होती है बयालीस दशमलव एक नौ पाँच किलोमीटर की होती है। ये क्या होता है? बयालीस किलोमीटर और एक सौ पचानवे मीटर, है ना। एक नौ पाँच यही हो गया ना, एक सौ पचानवे मीटर। तो बयालीस किलोमीटर और एक सौ पचानवे मीटर की होती है पुरुषों की मैराथन दौड़। अच्छा, इंदिरा मैराथन जो प्रयागराज में हुई 2023 में, ये हुई साहब आपकी नवंबर 2023 में, ठीक है, नवंबर 2023 में हुई। इसमें पुरुष वर्ग में जो मैराथन जीती वो जीती जसवंत सिंह बघेल ने और महिला वर्ग में रीनू ने। यूपी का कोई एग्जाम देंगे तो पूछ सकता है आपसे आने वाले छः महीने तक, ठीक है। नेक्स्ट चलें, एशियन तीरंदाजी, तीरंदाजी की एशियन चैंपियनशिप कहाँ पर हुई? नवंबर 2023 में बैंकॉक। बैंकॉक कहाँ हुआ? थाईलैंड में, ठीक है ना, थाईलैंड में हुआ बैंकॉक। बैंकॉक थाईलैंड की राजधानी है ना, हाँ। तो नवंबर 2023 में बैंकॉक थाईलैंड में एशियन तीरंदाजी चैंपियनशिप हुई, ओके। उस चैंपियनशिप में पहले नंबर पर कौन रहा? दक्षिण कोरिया। दूसरे नंबर पर रहा उसमें भारत। पहले नंबर पर रहा साउथ कोरिया और दूसरे नंबर पर रहा भारत। भारत ने इस चैंपियनशिप में टोटल जो मेडल जीते वो जीते सात, तीन गोल्ड, एक सिल्वर और तीन ब्रॉन्ज। टोटल सात मेडल उसने भारत ने जीते इसमें, ठीक है। आगे चलें, एशियन पैरा तीरंदाजी, एशियन पैरा तीरंदाजी, पैरा समझ लें दिव्यांग लोगों की, ठीक है ना, पैरा माने दिव्यांग लोगों की। इस जब जैसे ही एशियन तीरंदाजी चैंपियनशिप खत्म हुई, उसके खत्म होने के बाद यहीं पर एशियन पैरा तीर, पैरा तीरंदाजी हुई यहीं पर, इसमें भारत पहले नंबर पर रहा। सामान्य खिलाड़ियों में भारत दूसरे नंबर पर रहा, पहले नंबर पर कौन रहा? South Korea. और पैरा तीरंदाजी में एशियन चैंपियनशिप में भारत इसमें पहले नंबर पर रहा, चार गोल्ड, चार सिल्वर और एक ब्रॉन्ज जीत करके भारत ने इसमें जीते कुल नौ पदक, ठीक है। नेक्स्ट चलें आगे, शीतल देवी, शीतल देवी जो हैं भारत की पहली आर्मलेस तीरंदाज हैं ये। एक्चुअली इनका ना शायद बचपन में किसी वजह से इनकी जो भुजाएं हैं, बाहें हैं ना, वो डेवलप नहीं हो पाई। बाहें हैं तो लेकिन डेवलप नहीं हो पाई, ठीक है ना, तो बाहें हैं लेकिन वो डेवलप नहीं हो पाई, छोटी रह गई। तो इन्हें कहा जाता है भारत की पहली आर्मलेस तीरंदाज। तो दिव्यांग खेलों में खेलती हैं, पैर से तीर चलाती हैं, खूब चर्चा में रही, केबीसी में भी आई थी। तो इस टूर्नामेंट में या इस चैंपियनशिप में शीतल देवी जो कि आर्मलेस पहली भारत की भुजा रहित तीरंदाज हैं, उन्होंने एक रजत और सिंगल में एक रजत, सिंगल माने अकेले अकेले में एक रजत, और युगल यानी किसी के साथ मिलकर के, एक पुरुषों के साथ मिलकर या एक महिला के साथ मिलकर के दो गोल्ड जीते, और कुल मिलाकर इन्होंने जीते तीन सबसे ज़्यादा पदक, ठीक है ना। शीतल देवी खूब आ रही हैं, भारत की पहली महिला पैरा तीरंदाज, ठीक है ना, शीतल देवी। ओके, तो खैर इस सेशन में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.